नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली जल बोर्ड से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ED के आरोपों को सरासर झूठा बताया। एएपी ने कहा कि वह पार्टी को बदनाम करने के लिए जांच एजेंसी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। एएपी ने आधिकारिक बयान में कहा कि अगर यह सच साबित होता है कि दिल्ली जल बोर्ड के अधिकारियों या उसके ठेकेदारों ने किसी भी तरह का गलत काम किया है तो हम इसके सख्त खिलाफ हैं। हम ED के सरासर झूठे आरोपों की भी निंदा करते हैं। एएपी या उसके नेताओं का इस मामले से कोई लेना देना नहीं है। जिन एएपी नेताओं के घर पर ED ने छापेमारी की, उनके पास से एक भी पैसा या सबूत बरामद नहीं हुआ है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पर्सनल सेक्रेटरी विभव कुमार और एएपी के कोषाध्यक्ष और सांसद एनडी गुप्ता के घर रेड होने के बाद 7 फरवरी की शाम को एएपी की प्रतिक्रिया आई है। ED ने प्रेस रिलीज में 7 फरवरी को आरोप लगाया था कि इन्वेस्टिगेशन और डिजिटल सबूतों से पता चला है कि दिल्ली जल बोर्ड घोटाले का पैसा एएपी नेताओं को दिया गया। यह पैसा पार्टी के इलेक्शन फंड के लिए भी दिया गया। एएपी ने यह भी कहा कि मोदी सरकार हिटलर की विचारधारा में विश्वास करती है। यदि आप एक झूठ को हजार बार दोहराते हैं तो लोग उस पर विश्वास करना शुरू कर देंगे। पिछले 10 सालों में मोदी सरकार और उनकी ED और सीबीआई जैसी एजेंसियों ने एएपी नेताओं के खिलाफ 230 से ज़्यादा मामले दर्ज किए हैं, फिर भी अदालतों में एक भी साबित नहीं हुआ। बिना किसी सबूत के एक बार फिर आपका नाम लेकर ED ने साबित कर दिया है कि वह कुछ और नहीं बल्कि भाजपा का मुखपत्र है। एएपी ने यह भी कहा कि यदि ED वास्तव में भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग से निपटना चाहती थी तो ऐसा क्यों है कि सीएजी के उजागर किए मोदी सरकार के घोटालों की कोई जांच नहीं की जा रही है। आयुष्मान भारत घोटाला या भारतमाला परियोजना घोटाला की जांच नहीं की जा रही है, जिसमें 1 किलोमीटर सड़क 18 करोड़ रुपए के बजाय 250 करोड़ रुपए में बनाई गई थी। एएपी ने ED पर यह भी आरोप लगाया कि ED ने छगन भुजबल, नारायण राणे, अजित पवार और शुभेंदु अधिकारी जैसे भ्रष्ट लोगों की जांच सिर्फ इसलिए बंद कर दी क्योंकि वे सभी बीजेपी में शामिल हो गए।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।